Google doc एक cloud based word processing system है। तो यहाँ पर अगर आपके पास एम एस वर्ड नहीं है, एम एस ऑफिस का पैकेज नहीं है, तो आप ऑनलाइन जाकर भी Google Docs का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको Mobile में Google Docs कैसे यूज़ करते हैं ये बताने वाला हूँ और कौन-कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो आपको ज़रूर पता होने चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my mobile guide में और इस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं Mobile टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। चलिए जल्दी से जानते हैं Google Docs को कैसे यूज़ करते हैं अपने Mobile फ़ोन में।
Google doc एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे अभी तक 500 मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है। सो आप समझ ही सकते हैं कि इसकी पॉपुलैरिटी कितनी है। चलिए इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो जब पहली बार आप Google Docs ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आप इसे स्किप करके आगे बढ़ा सकते हैं। यहाँ से आपको इसे डन कर देना है। यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं कि आपको सिंगल एक प्लस का निशान दिखाई देगा, जैसे पहले जीमेल में दिखाई देता है नई ईमेल बनाने के लिए। ऊपर आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स दिखाई देगा, सर्च डॉक्स लिखा हुआ है, जहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को सर्च कर सकते हैं। इस मेन्यू पे जब आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे recent, shared with me, starred, offline file, trash और सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। चलिए अब एक नया डॉक्यूमेंट Google Docs में बना के देखते हैं। यहाँ पे आपको प्लस पे टैप करना है। जैसे आप प्लस पे टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे चूज़ टेम्पलेट और न्यू डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा। जब आप चूज़ टेम्पलेट को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे टेम्पलेट्स दिए गए हैं, जैसे रेज्यूम, इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे लेटर टेम्पलेट्स दिए गए हैं, इसके बाद यहाँ पे एजुकेशन के टेम्पलेट दिए गए हैं। अगर आप कोई अपना प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं, कोई रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं, ऐसे तैयार कर रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर बने बनाए टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। रिपोर्ट्स के लिए यहाँ पे देखिए बहुत सारे टेम्पलेट्स दिए गए हैं। तो अगर आपको नहीं पता है कि Google Docs को कैसे यूज़ करते हैं तो आप सिंपल कोई भी एक टेम्पलेट सेलेक्ट कीजिए और काम करना शुरू कर दीजिए। नहीं तो आप सिंपल नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए प्लस पे टाइप कीजिए और न्यू डॉक्यूमेंट्स पे चले जाइए। तो जब न्यू डॉक्यूमेंट आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको ये जो बीच में वाइट एरिया दिख रहा है ये आपका पेज है, यहीं पर आपको टाइप करना है। और यहाँ पे आप नीचे देखेंगे कि नीचे आपको ऑप्शन मिलेंगे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये आपकी टेक्स्ट का कलर है, ये हाईलाइटर है। यहाँ पे आप देखेंगे ये एल्गन आपको दिखाई देंगे, राइट, सेंटर, लेफ्ट और जस्टिफाई का। तो चलिए कुछ टाइप करके यहाँ पे देखते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे टैप करूँगा तो यहाँ पे नीचे कीबोर्ड आ जाएगा और कीबोर्ड से आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइप कर सकते हैं। तो अगर आप हिंदी या किसी अन्य भाषा में टाइप करना चाहते हैं तो आप जी बोर्ड को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे नीचे स्पेस को जैसे आप टाइप करेंगे तो आपको यहाँ सभी भाषाओं का ऑप्शन मिल जाएगा। हिंदी में टाइप करने के लिए आपको हिंदी सेलेक्ट करना है, इंग्लिश में टाइप करने के लिए इंग्लिश सेलेक्ट करना है। तो यहाँ सो चलिए हम इंग्लिश में कुछ टाइप करते हैं। मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख दिया है। अब इसको सेलेक्ट करने के लिए जब आप इस पर टैप करेंगे थोड़ी देर के लिए तो ये नोट्स आ जाएंगे, इनको पकड़ के खींचेंगे तो आप ये जो पूरा टेक्स्ट है ये सेलेक्ट हो जाएगा। यहीं पे आपको कट, कॉपी, पेस्ट और सामने जब इस पर टैप करेंगे तो ऐड कमेंट और इंसर्ट लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे लिंक आप एम एस वर्ड में लगाते हैं, हाइपर लिंक बनाते हैं, इंटरनल लिंक बनाते हैं, वो यहाँ से आप बना सकते हैं। यहाँ से आप अपने टेक्स्ट को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या आपको कुछ कलर करना है तो वो आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे अब इसे हम रेड कलर से कर लेते हैं, इसे यहाँ से ओके करेंगे। ये देखिए ये रेड कलर से हो गया। इसके बाद यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये इसको हाईलाइट करने के लिए है, जो बैकग्राउंड है वो हाईलाइट हो जाएगी, हाईलाइटर जैसे काम करता है। देखिए अभी ग्रीन कलर का हो गया। इसके बाद यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये है इसको सेंटर करने के लिए, लेफ़्ट जस्टिफाई करने के लिए, और कोई बड़ा पैराग्राफ आपने टाइप किया है तो उसको फुल जस्टिफाई करने के लिए। यहाँ पे ये बुलेट लिस्ट दी गई है, इस पे जैसे आप टाइप करेंगे तो बुलेट्स आ जाएगा, और यहाँ पे नीचे जैसे आप एंटर करेंगे तो एक नई बुलेट लिस्ट तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे आप जो चाहें सो लिख सकते हैं। देखिए इस तरह से फिर एक एंटर करेंगे आप तो अगला बुलेट लिस्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं कुछ और चाहूँ तो वो लिख सकता हूँ। ये देखिए अब इस पूरे जो टेक्स्ट पे अभी हमने इतनी सारी फॉर्मेटिंग लगाई है इसको क्लियर करना है, ये सारी चीज़ें हटानी है एक ही बार में। तो क्या करना होगा, इसको आप सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट ऑल करेंगे और ये जो एक का जो आइकन बना हुआ है इस ऊपर, इस पर टैप करेंगे। जैसे टैप करेंगे तो नीचे ये सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। इसको ऊपर स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे क्लियर फॉर्मेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस पर जैसे आप टैप करेंगे, ये देखिए, तो जो सारे हमने फॉर्मेटिंग लगाई थी वो सब हट जाएगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे इसके साथ में आपको यहाँ पर मिलता है स्टाइल का ऑप्शन, फॉन्ट का ऑप्शन। यहाँ पे आपको फॉन्ट साइज़ मिलता है, बस इस पर टैप करते जाइए, फॉन्ट साइज़ बड़ा होता जाएगा। टेक्स्ट कलर का ऑप्शन, वो सारे कलर जो अभी हमने ऊपर से लगाए थे वो आप यहाँ से लगा सकते हैं। हाईलाइट कलर को हमने यूज़ कर ही लिया है। इसके बाद में जो अगला ऑप्शन है ये है पैराग्राफ का। पैराग्राफ में ये ऑप्शन हमने यूज़ कर लिए हैं। बुलेट नंबर और बुलेट लिस्टिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे आपको लाइन स्पेसिंग दिया गया है, जैसे एम एस वर्ड में दिया जाता है। इस पर टैप करेंगे तो जो आपकी लाइन स्पेसिंग है वो कम और ज़्यादा होती रहेगी। ये देखिए ज़्यादा हो गई और यहाँ से मैं करूँगा तो इसकी कम हो गई। और इसके बाद यहाँ पे ये सारी फॉर्मेटिंग लगाने के बाद में ये जो प्लस का आइकन है, जब आप इस पर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पर लिंक लगाने का ऑप्शन मिलेगा, कमेंट लिखने का ऑप्शन मिलेगा, इमेज अगर आपको अपनी इस फाइल में कोई लगानी है तो उसका ऑप्शन मिलेगा। चलिए एक इमेज इंसर्ट करके देख लेते हैं। यहाँ पे टैप करते हैं, कहीं भी नीचे जाते हैं, प्लस के आइकन पर टैप करते हैं, यहाँ पे आपको इमेज का ऑप्शन मिलेगा, टैप कीजिए इस पर। फ्रॉम फोटो और फ्रॉम कैमरा और फ्रॉम वेब, तीन ऑप्शन है। अगर आप वेब से लेना चाहते हैं तो इस पर टैप कर दीजिए और यहाँ पर डाल दीजिए कोई भी नाम। तो मैं यहाँ पे कंप्यूटर लिख देता हूँ, यहाँ से इसको सर्च करा लेता हूँ।
तो देखिए वेब से कुछ कंप्यूटर की क्लिप आर्ट्स मुझे मिली हैं, किसी को भी मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ से मुझे सिर्फ इंसर्ट पर टैप करना है। तो देखिए हमने अभी इंटरनेट से एक इमेज यहाँ पे डाउनलोड की है और उसको इंसर्ट किया है google doc में। इसके बाद चलिए और कुछ ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, उनको देख लेते हैं। यहाँ पे मिलता है टेबल का ऑप्शन। तो ये देखिए यहाँ पे बुलेट लिस्ट साथ में चल रही है, तो इस पे से हम टैप हटा देंगे तो ये बुलेट लिस्ट जो हट जाएगी। और यहाँ पे हम दोबारा से एक टेबल इंसर्ट करा के देखते हैं। यहाँ पे जाएंगे हम टेबल पर और यहाँ पे कॉलम और रॉ दिए गए हैं, इसकी संख्या यहाँ पे दी गई है। तो आपको जितने कॉलम जितनी रॉ लेनी है उसके हिसाब से आप यहाँ पे संख्या सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे पाँच कॉलम ले लेते हैं और दो रॉ ले लेते हैं। इसको यहाँ से इंसर्ट कराते हैं। तो आप देखिए कुछ इस तरह की टेबल आपके डॉक में आ जाएगी। इसको आप आगे पीछे बढ़ा के यहाँ कुछ टाइप कर सकते हैं। तो इसमें कुछ टाइप कर लेते हैं हम। देखिए कुछ इस तरह से आप इसको टाइप कर पाएंगे। टेबल के नीचे कुछ अगर आपको टाइप करना है तो टैप कीजिए सिंपल और टाइप करना शुरू कीजिए। अब यहाँ पे जब आप जाएंगे इसके बाद में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है हॉरिजॉन्टल लाइन का, पेज ब्रेक का और पेज नंबर का। तो अगर आप अपने डॉक्यूमेंट पे पेज नंबर, पेज ब्रेक ये चीज़ें लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं। फुट नोट क्या होता है कि फुट नोट पूरे डॉक्यूमेंट के बारे में कोई विशेष चीज़ हो तो उसको आप यहाँ पे लगा सकते हैं और उसके बारे में बता सकते हैं। कोई ऐसा शब्द हो जिसको आपको डिस्क्राइब करना हो, जैसे माई बिग गाइड क्या है, अभिमन्यु क्या है, किसी भी शब्द के बारे में अगर आपको जानकारी देनी है तो यहाँ फुट नोट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट आउटलाइन, तो इस पर जब आप टैप कर देंगे तो आपके डॉक्यूमेंट के चारों तरफ एक आउटलाइन आ जाएगी। ये यहाँ पे देखिए आ गई। तो यहाँ पे हमें फाइंड और रिप्लेस का ऑप्शन मिलता है। अगर कोई शब्द आपसे गलत हो गया है तो यहाँ से आप उसे फाइंड कर सकते हैं और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा रिप्लेस का। तो यहाँ पे पहले हम आ, कोई भी एक शब्द लिख लेते हैं, जैसे मैं लिख लेता हूँ बिग। तो देखिए यहाँ पे जो बिग शब्द था वो यहाँ पे हाईलाइट हो गया है क्योंकि अभी मैंने इसे सर्च कराया है। इसके बाद ये तीन डॉट्स पे आपको टैप करना है और जाना है रिप्लेस वाले ऑप्शन पर, और रिप्लेस वाले ऑप्शन में जाके आपको यहाँ पे नीचे रिप्लेस विद लिख देना है। तो रिप्लेस विद में आप जो भी लिखेंगे वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Mobile, ठीक है। अब देखिए ऊपर मैंने बिग डाला था, नीचे मैंने Mobile डाला। अब इसको आप यहाँ से जैसे टैप करेंगे तो ये रिप्लेस हो जाएगा। अगर ये जितनी भी जगह होगा इस डॉक्यूमेंट में वहाँ उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। इसके बाद फिर से टैप करते हैं इस मेन्यू में, यहाँ पे स्पेलिंग चेक का ऑप्शन मिलता है, पेज सेटअप का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है वर्ड काउंट वाला। आपने अपने पूरे डॉक्यूमेंट में कितने वर्ड का जो है लिखे हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे वर्ड लिखे हुए हैं सेवन, कैरेक्टर्स हैं thirty nine, character including space यानी कितने कैरेक्टर स्पेस के साथ में है तो वो हैं थर्टी सेवन। सो इस तरह से ये जो google doc है इसमें आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे साइड में आपको स्क्रॉल मिलता है, इससे आप इसे ऊपर नीचे स्क्रॉल कर सकते हैं पेज को। यहाँ पे जब आप एक बार और टैप करेंगे तो आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा अवेलेबल ऑफलाइन का, यानी इस डॉक्यूमेंट को आप ऑफलाइन भी अगर देखना चाहते हैं, अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट पैक ख़त्म होने वाला है, तो यहाँ पे इसको टैप लगा के रखिए, तो इंटरनेट न होने पर भी ये डॉक्यूमेंट आप देख पाएंगे। यहाँ पे शेयर और एक्सपोर्ट का ऑप्शन आपको मिलता है और इस ऑप्शन में आपको link sharing, send a copy, save as और प्रिंट का ऑप्शन मिलता है। तो अगर कोई क्लाउड प्रिंटर आपके फ़ोन से लिंक है और आप चाहते हैं उसे प्रिंट निकालना, तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। सेव एज करना चाहते हैं तो सेव कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं कि ये जो फाइल आप यहाँ पे बना रहे हैं इसको आपको सेव करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑलरेडी आपके गूगल ड्राइव में सेव हो जाती है। जब भी आप कोई नया डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो उसको सेव करने की ज़रूरत नहीं होती है, गूगल ड्राइव में वो ऑटोमेटिक सेव हो जाता है। अब आप उसकी एक और कॉपी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बना सकते हैं। लिंक शेयरिंग, यानी अगर आप इस डॉक्यूमेंट को किसी और को देना चाहते हैं व्यक्ति को, उसको लिंक भेज दीजिए, वो अपने आप उसको खोल के देख लेगा। कॉपी लिंक, तो यहाँ से जो लिंक है वो कॉपी हो जाएगा और किसी भी सोशल मीडिया पे जब आप इसे लिंक कराएंगे, किसी को व्हाट्सएप पे भेजेंगे तो वहाँ पे चला जाएगा। और इसके बाद में आपको यहाँ पे सेंड अ कॉपी का ऑप्शन मिलता है, तो जब इस पे टैप आप करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको जो वर्ड फाइल होती है, एम एस वर्ड की जो फाइल है, उसमें भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, पी डी एफ में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, प्लेन टेक्स्ट में इसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं, रिच टेक्स्ट फॉर्मेट में आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ तक कि वेब पेज एच टी एम एल में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। पी डी एफ में चलिए हम इसे कन्वर्ट करके देखते हैं, तो पी डी एफ हम सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो ये जो डॉक्यूमेंट है अभी पी डी एफ में कन्वर्ट हो जाएगा। सो यहाँ पे मैं इसे जीमेल पे सेंड कर देता हूँ। ये देखिए जीमेल ओपन हो गया है और अटैचमेंट के तौर पे जो हमारी पीडीएफ फाइल अभी जो हमने बनाई थी वो यहाँ पे आ गई है। तो इस तरह से आप फ़ोन में Google doc का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अगले वीडियो में हम जानेंगे गूगल स्प्रेडशीट को कैसे आप यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन में।